आप सब्सक्राइब करेंगे आज अपने इस डिवाइस को रिव्यू करेंगे और साथ ही साथ आप में से कोई भी एक लखी विजयता है इस फोन को अपने घर ले जा सकता है यह फोन थोड़ा सा पुराना है बर बिल्कुल चम चम आता हुआ है तो गेववे के लिए भी इस वीडियो को आगे तक देखना और साथ में आपने इसका रिव्यू देखेंगे और बात करेंगे क्या यह फोन दो साल के बाद भी क्या यह फोन वाकी वर्थ है अपनी प्राइस का और दूसरा क्या आप लोगों को यह डिवाइस पर्चेस करनी चाहिए तो चले दोस्यों शुरू करते हैं इस वीडियो को तो गिववबे के लिए सबसे लास्ट में अपन बात करेंगे सबसे पहले इस डिवाइस के आल ओवर रिव्यू की बात कर लेते हैं तो यह जो डिवाइस है यह काफी ज्यादा सिमिलर है आइफोन 11 के इन फैक आइफोन 11 इसका बड़ा भाई है और अगर अगर अपन बात क बात कर लेते हैं इसके screen की तो जो कि this screen है यह पूरी 720p माला जो यह बोलते है वो 720p की screen बोलते है LCD वाली ठीक है जब कि ऐसा हे डीफन निहाब निवाथ लेएक दैखने मिल जाएगा, जैस division mijn जो पुराना फॉन था, वसका सेवन प्रो था, अईफन 11 से पहले. Soric is, और जो अईफन 11 की üstया स्क्राइट था यह वन 1 प्लस 7 प्रो प्रो स्क्रीन थी, और ज्यादा डिफरेंस था और इसमें और आइफोन 11 की स्क्रीन में कोई भी डिफरेंस नहीं है बिलकुछ same to same screen है अगर आप लोग मार्केट पे जाके आइफोन XR की स्क्रीन आइफोन 11 पे लगाओगे और 11 की XR पे लगाओगे there is no single difference ठीक है और इंके जिते भी connectors वोगर आते हैं वो भी सारे same से आते हैं और काफी जादा ठीक ठाक से screen है और मैं ठीक ठाक से सिर्फ इसलिए बोड़ रहा हूँ screen काफी जादा अच्छी है पर जिस price range में phone आता है उस हिसाब से screen इसकी थोड़ी सी कमजोर है क्योंकि जो price यह offer करता है जिस price में specs offer करता है उसके अंदर काफी अच्छी 2K वाली OLED वाली display आ जाती है in fact curve displays भी आपको आजकल देखने को मिल जाएगी ठीक है अब बात कर लेते हैं इसके camera की तो इसमें सिर्फ और सिर्फ सिंगल camera है और आगी की दर्फ भी एक सिंगल camera है दोनों में camera है 12 megapixel और 7 megapixel और जहां तक बात कर लेते हैं camera की तो मैं literally बता रहा हूं camera से disappointed नहीं होंगे camera काफी ही ज्यादा अच्छा है ठीक है और साथ ही साथ iphone के software इस camera को और भी ज्यादा अच्छा बना देता है तिक है अगर आप बात कर लेते हैं Bokeh Effects की, अगर आप बात कर लेते हैं Portrait Modes की, अगर आप बात कर लेते हैं इसके वीडियो की, तो काफी ज्यादा अच्छा कैमरा है, बट एक छोड़ा सा ड्रॉबैक आपको यह देखने को मिल जाएगा कि यार इसके अंदर जो अपने Pro Mode हो जैसे जिसमें आप Aperture, Exposure वगरे गंड्रोल कर सकते हो, आजकल काफी ज़्यादा फोनों में देखने को मिल जाएगा है, बट Apple ने वो सब चीजे इसके अंदर इंक्लूड नहीं करी है, पोट्रेट मोड के अंदर ज़रूर आप इसका Bokeh Effect चेंज कर सकते हो, बट और वीड से जरूरत नहीं पड़ेगी, इस वीडिये मादब इसको मैनुवल मोड में ले जाएगा, अरे कहना क्या चाहते हो, लिकि बट अगर अगर अपन बात करें जो इसका Automatic है, वो भी काफी ज्यादा अच्छा है, ठीक है, अब बात कर लेते हैं, इसकी All Over Body के ओपर इसकी जो Body है वो भाइट पूरी Mirror के अंदर बनी है, मालब करी-परी, यहां पे 7000 Aluminium की Frame है, जो काफी ही जादा Sturdy है, बट अगर यह Phone गरता है, या Normal usage पे, इसमें थोड़े से Scratches और Dents पढ़ने के Chances हैं, और जब Dents पढ़ता है, तो यहां पे थोड़े थोड़े इसकी जान रखते हैं, वैसे सब Cover चड़ाते हैं, बट हम लोग नहीं चड़ाते हैं, और Skin वगर आप चड़ा सब तो काफी अच्छी Skins आपको इसकी देखने को मिल जाती है, अब बात कर लेते हैं, इसके buttons की तो जो इसका button है थोड़े से problem आले हैं, आपको बाद में जाके चार्जर आता है, तो आप लोगों को इसका चार्जर अलग से पर्चेस करना पड़ेगा, और अगर मैं अलग से बताऊं, तो जो company का चार्जर है, वो तो something around 4000 रुबए का पड़ेगा, और जो local चार्जर आप लेना चाहते हैं, तो 2300 से 2500 रुबए के बीच में आपको चार अब बात कर लेते हैं, बैटरी की तो इसके अंदर 2998 something mh की बैटरी है, जो की करीब-करीब 3000 mh की बैटरी है, और अगर बैटरी लाइफ की बात करें ना भाई, बैटरी काम है मैं जानता हो, बट यार क्यों मेर को ऐसा लगता है, यह अगर आप लोग एक normal यूसे ही देख इसकी बैटरी काफी जादा अच्छी है, अगर आप सुबह चालो करते हो, तो शाम तक इसकी बैटरी अराम से चली जाएगी, जिसमें अगर आप screen time की बात करें तो चार से 4.5 खंटे की screen time आपको अराम से देखने को मिल जाएगी, ठीक है, बात कर लेते हैं, इसके अंदर wireless charging जो कि में को काफी जादा अच्छी लगती है, ठीक है, कहीं पर भी आप रख दो तो wireless charging आसानी से मिल जाती है, ठीक है, इनफेक्ट आचकल power banks भी आगे, जिन में wireless लिया power bank को आसपास रखोगे, तो चार्ज होता रहेगा, बहला आसपास इंदा से रखना पड़ेगा, तो जाएगा, और अगर आपन बात करता है wireless charging के लिए, तो काफ कितना है, भी मोटा cover लगा लो, मेरे पास इतना मोटा cover है, उसके अंदर भी wireless charging perfect काम करती है, तो कोई ऐसे दिक्कत देने वाली बात नहीं है, ठीक है, all over, अब आप लोग मेंट से पुछोगी कि क्या ये phone अभी व मेरे साब से काफी जादा है, अभी भी क्योंकि 38,000 के अंदर आपको काफी अच्छे phones देखने को मिल जाते हैं, अगर आप बात करते हो Android में, तो Android के अंदर आप ये मानू के चलो, कि आपको 30,000 से 40,000 के बीच में काफी अच्छे phones मिल जाते हैं, जो कि मेरे को यार लगता है क्या वो जादा वर्थ spending है, इन टरम्स अव इसके, बट अगर आपको iOS family के अंदर आना है, तो मेरे साब से काफी अच्छा starter रहेगा भाई, मतलब must है ना, आप इसको अराम से use कर सकते हो, normal day-to-day use के लिए, बट अगर अगर अपन बात करते हैं, इसकी pricing को लेकर, तो around इससे कुणा नहीं model है, दूसरा उसमें dual camera setup देखने को मिल जाता है, तीसरा उसके अंदर processor better है, तो यार यह सब चीज़े थोड़ा सा iPhone 11 को upgraded बनाती है, और अगर अपन बात कर लेते हैं, इसको अगर मैं बात करूँगा, अगर आप budget packed हैं, तो बाई, मैं iPhone SE से जादा recommend इसको as compared to SE, SE भी काफी powerful phone है, but XR इसलिए better है, क्योंकि वो थोड़ा बड़ा है और अपने day-to-day use के लिए काफी जादा अच्छा है, तो उमीद है, तो बात कर लेते हैं, give away के लिए आप लोगो को क्या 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 करना है, तो सबसे पहले तो बाई, जन्ने हो extra systems के, जिन्होंने हम सबस्क्राइब कर लेना है, ताकि आप लोगों को आगे ऐसा content मिलता है, और बाई, जरूर से कर लेना, और bell icon दवा देना, ऐसे घंटी दवा के जाना, उसी के बाद, वीडियो को like करना है, वो सबसे तादर जरूरी है, subscribe के साथ में like है, ठीक है, दूसरा, comment box में बताने के आ अच्छी लगी, क्या भुराई लगी, कुछ भी anything you would think of this device, ठीक है, आपको उसके बारे में बताना है, तीसरा और सबसे important, आपको इस वीडियो को तीन जरों के शाथ में share करना है, बले वो group हो या बले वो individual person हो, group वालों को थोड़ी से ज़्यादा priority मिलेगी, ठीक है, अब ज चैनल सस्क्राइब अगरे हम लोग देखनेंगे, वीडियो लाइक होगे हम लोग सब देखेंगे, ठीक है, तो बस कर लेना, उसको फटाफट दे, इसी के बाद इस वीडियो को अब या लाइक करें बिना मज जाना, क्योंकि गेवर में पार्ट ले नहीं है, चैनल के सब्स झाल